हाय गाइस तो आज मैं काफ़ी टाइम बाद पहुंच गई हूँ JANPATH Market देखने के लिए कि यहाँ पर क्या क्या कलेक्शन आ रखे हैं एंड उन सब के प्राइजेस क्या क्या है, क्या गुजराती लेन में कुछ नया आया है या नहीं आया है, क्या वहाँ के लहंगे साड़ी वगैरह उतने सस्ते मिलते हैं जितना हमें दिखाया जाता है इंस्टाग्राम या रील्स वगैरह पे। तो चलो इसको एक्सप्लोर करते हैं। सो जनपथ जाने का सबसे ईजिएस्ट वे है मेट्रो स्टेशन। मेट्रो से आप बहुत ईजिली पहुँच सकते हो जनपथ मार्केट एंड वहाँ से आप जैसे ही एग्जिट करते हो ना, आपको एक बहुत बड़ी सी रोड दिखेगी एंड एक साइड पे बहुत सारे आपको शॉप्स दिख जाएंगे जहाँ पर आपको बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी के शॉर्ट कुर्तीज़, लॉन्ग कुर्तीज़ मिल जाएंगे, टॉप मिल जाएंगे and long dresses, short dresses मिल जाएंगे। मतलब जो चाहिए वो सब मिल जाएगा इन शॉप्स पे। एंड बिल्कुल भी मत सोचना कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलेगा, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल रेट पे मिल रहा है। जैसे कि फ़र्स्ट शॉप है, यहाँ पर ना तीन सौ ढाई सौ में ना बहुत अच्छे अच्छे कुर्तीज़ के सेल लगे हुए थे एंड फिक्स प्राइस से बार्गेन करने का कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि बिल्कुल कम नहीं करा जाएगा। बट ढाई सौ और तीन सौ के प्राइस रेंज में यार इतने अच्छे कुर्तीज़ मिल जा रहे हैं और क्या चाहिए। तो यहाँ पर ना कुर्तीज़ में अगर chikankari kurti चाहिए वो भी बहुत अच्छी वैरायटी के मिल जाएंगे। यहाँ से पहले मेरे को लगता था लाजपत नगर में ही बहुत अच्छी कुर्ती मिलती है, बट नहीं, यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी आ रखी है और बहुत अच्छी मिल रही थी। एंड ये ब्लू कलर वाला कुछ ज़्यादा ही ट्रेंड में है। यहाँ पर ना फुल में हर स्ट्रैप वाले सब वैरायटी के मिल रहे थे ब्लू प्रिंट में। एंड अगर आपको बीच ही साइड कहीं जाना है या गोवा वगैरह कहीं जाना है then you have to visit this place. यहाँ पर इतने इतने अच्छे ड्रेसेस मिल रहे थे ना, और जो आप बीच साइड पहन सकते हो। एंड इस वाली ड्रेस का ना कोट साइड से फाइव हंड्रेड या फोर हंड्रेड कुछ कोट करा गया था एंड इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। एंड इसमें ना बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी थी, जैसे शॉर्ट में चाहिए या फिर आपको कफ्तान में चाहिए वो भी मिल जाएगा। लॉन्ग आपको स्कर्ट्स भी मिल रहे थे यहाँ पर बहुत अच्छे से। एंड ये कॉर्ड सेट्स तो मुझे बहुत ज़्यादा ही पसंद आया यहाँ पर। एंड इस पर ना प्रिंट ना कुछ अलग सा करा गया था, जयपुरी टाइप जो प्रिंट होती है, इसमें भी बहुत अलग अलग डिज़ाइन के थे, कलर वैरायटी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। एंड इसको कोट करा गया था पूरा कॉर्ड सेट्स नाइन हंड्रेड में, बट इफ़ यू वांट कि आप अलग अलग लो तो वो भी ले सकते हो। एंड इन सब पे मैं देख ही सकते हो, सब पे अलग अलग डिज़ाइन मिल रहा था, प्रिंटेड अलग अलग मिल रही थी। एंड इसके बगल में ही ना जाके गली है, उस गली में ना एक इयररिंग्स की ऐसी वो लगा रखी थी स्टॉल टाइप। एंड यहाँ पर ना बहुत सुंदर सुंदर इयररिंग्स मिल रहे थे, जैसे कि आप मेरे हाथ में इयररिंग देख सकते हो, बहुत छोटा सा क्यूट सा था, ये फिफ्टी रुपीज़ का पेयर था। एंड ये जो बैंगल था ना, ऐसे आप दो ले सकते हो वन फिफ्टी में। ऐसी वैरायटी के बहुत अच्छे अच्छे इयररिंग्स भी मिल रहे थे, जैसे कि आपको ऑक्सीडाइज वाली ज्वेलरी जो आजकल काफ़ी ज़्यादा ही फैशन में है एंड ना वो सभी मिल जाएंगे यहाँ पर बहुत अच्छी। इन भैया के कलेक्शन मुझे काफ़ी ज़्यादा ही अच्छे लगते हैं हर बारी की तरह ही। एंड यहाँ पर ना ऐसे टाइप के स्टोन वाले भी ऐसे नेक पीसेस मिल रहे थे। देन अब बारी आ गई गुजराती लेन की, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही फेमस है। एंड यहाँ पर ना हर बार ना बहुत अच्छे अच्छे फैशन में आते हैं वो सारे ट्रेंडी यहाँ पर बैग्स वगैरह सब कुछ मिल रहे थे, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर।
एंड इस टाइम पे मैं पहुँच गई थी दो बजे के अराउंड पहुँची थी जब ये शॉप सारे अरेंज कर ही रहे थे अपना। एंड सबसे पहले ना गुजराती लेन में आप जैसे एंटर करते हो ना, एक फ़र्स्ट शॉप आता है इन भैया का। शॉप तो छोटा है बट यहाँ पर इतने अच्छे अच्छे कुशन कवर मिल रहे थे ना मतलब आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं यहाँ कुशन कवर। एंड यहाँ पर ना डिपेंड करता है कि आप कौन से कुशन कवर लेते हो, उसके हिसाब से ना प्राइस वेरी कर रहा था यहाँ पर। इस शॉप पे ना बैग्स भी बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे थे। एंड ये bags four hundred three hundred five hundred के प्राइस रेंज में वेरी कर रहा था। यहाँ पर बार्गेन तो यार स्ट्रीट शॉपिंग में हो ही जाती है, वो बहुत अच्छे से आप बार्गेन कर लोगे ना तो कम भी हो जाएगा आराम से। एंड इसमें ना बैग पैक भी बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे थे, जिसमें बहुत अच्छे से काम करा गया था बैग पैक पे, वो सबकी वैरायटी बहुत अच्छी थी। इस शॉप की बेस्ट पार्ट मुझे लगे ये कॉइन पाउच, जहाँ पर ना इतने क्यूट क्यूट से कॉइन पाउच मिल रहे थे ना, आ, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे थे। मैं तो मतलब वहाँ पर देखती ही रह गई कि भाई इतने सही से मिल रहे थे, वो भी डेढ़ सौ दो सौ में। यहाँ पर ये जैसे ब्लैक वाला है, ये डेढ़ सौ का कुछ कोट करा। एंड वहाँ पर इतने सारे वैरायटी थी ना कि मैं वहीं बैठ गई कि नहीं मुझे सारे देखने हैं। एंड वो सारे इतने अच्छे लग रहे थे। ये जो मैं बैग अभी खोल रही हूँ ना, ये बैग मुझे कुछ अलग दिखा एंड ये बहुत अच्छी इसकी क्वालिटी थी, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था। एंड इस बैग का प्राइस कोड शायद से फोर हंड्रेड कुछ करा गया था। चैन वैन मैं सब कुछ खोल खाल के देख रही थी। एंड वहाँ जाते मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी ना कि यार आसपास इतने सारे बैग्स की वैरायटी थी ना, एंड मेरे को इतने ज़्यादा अच्छे लगते ना बोहो वाले टाइप कुछ बैग्स वगैरह। एंड वहाँ पर ना आपको लाइन से बैग के शॉप मिल जाएंगे। एंड मोस्टली सारे ना सेम सेम से मिलते हैं, बट कहीं कहीं जगह पे ना कुछ आपको अलग से वैरायटी मिल मिल जाएगी, जैसे कि आपको अच्छे से ढूंढना होगा एकदम। अभी ना यहाँ पर मैं दूसरे बगल में शॉप पे आई थी, देखो सेम वही बैग था, बट यहाँ पर थोड़ा सा ये डिज़ाइन थोड़ा सा अलग था। एंड यहाँ पे टू फिफ्टी में प्राइस कोट करा गया था। कुछ अलग मुझे इस शॉप में ये वाली बैग दिखी थी। एंड ये आई शेप में बैग थी जो कि अलग सा कुछ लगा था मेरे को यहाँ पर। ऐसे ही ना आप पूरे लेन में घूम सकते हो, पूरे लेन ऐसे बैग से भरा हुआ है। आ, बहुत अलग अलग ट्रेंडी बैग्स मिल जाएंगे। अगर आपको एथनिक वेयर के लिए कोई बैग चाहिए एंड वो स्टोन वगैरह जो काम करा हुआ होता है ना, जिस पे स्टोन लगे हुए होते हैं, वो सारे अगर बैग चाहिए then you have to visit Janpath market. यहाँ पर इतनी अच्छी अच्छी वैरायटी थी ना, मतलब मैं देखती रह गई वहाँ पर। एंड ये सबसे अच्छा तो पोटली वाला बैग लगा था, ये शायद से पाँच सौ का कुछ कोट करा गया था, बट हाँ यहाँ पर ना अच्छे से बात बात करने पे ना कम हो जा रहा था। ये वाला बैग तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था। एंड इन सब पे ना चैन दी गई थी एंड इन सब की भी अच्छे देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। एंड मैंने ना ये वाला बैग ट्राई करा था, ये शायद से छः सौ का कुछ बताया गया था और ये बहुत ज़्यादा प्यारा था, बट एक प्रॉब्लम थी, इसकी ज़िप ख़राब थी जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, बट वो बैग काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। एंड ये आप ट्रेंडी जो आजकल जैकेट चल रहा है ना, आप हीरोइन वगैरह को देखते होंगे पहनते हुए, जैसे साड़ी वाड़ी पहन लिया एंड उसके ऊपर से जैकेट डाल दी, ये मुझे शॉप एक शॉप पे दिखी। एंड इनके पास ना ये ब्लैक कलर में था, ये चौबीस सौ का कुछ बोला था जो कि है एक्सपेंसिव, बट इन्होंने कहा था कि कम कर लेंगे ऐसे आ, करने पे।
उसके आगे मैं गई तो मुझे बहुत सारी ऐसे शॉप्स दिखी मतलब स्टॉल्स लगी हुई दिखी जहाँ साड़ी, सूट वगैरह मिल रहे थे। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा यहाँ पर। एंड ये जो कॉटन का ये बोल रहे थे यहाँ पर कि कॉटन का है and I don't think so ये कॉटन का था। एंड इसका प्राइस कोट करा था पंद्रह सौ के अराउंड जो कि मुझे कॉस्टली लगी थी। अब बारी आई मेन JANPATH Market के अंदर जाने की तो मैंने पीछे के गेट से एंट्री ली थी। एंड जब मैं यहाँ घुसी ना यार, मुझे इतना ज़्यादा अच्छा यहाँ पर लगा ना टॉप्स की वैरायटी। बट ये थोड़ा सा ना JANPATH Market in comparison to Sarojini, Lajpat Nagar, Karol Karol Bagh थोड़ा सा ना छोटा सा है मार्केट, बट यहाँ के ना ट्रेंडी और फैशनेबल क्लोथ्स वगैरह रहते हैं। मतलब इतने अच्छे अच्छे इनके पास मिल जाएंगे ना आपको कि आप बिल्कुल बिलीव ही नहीं कर पाओगे कि हाँ आप जनपथ से लेकर आए हो, इतने अच्छे अच्छे यहाँ मिलते हैं। जैसे मैंने एंट्री ली मुझे एक शॉप दिखा, यहाँ पर ना बहुत अच्छी ज़ारा की ड्रेस मिल रही थी, कलरफुल प्लेन टी शर्ट्स मिल रहे थे, नाइट सूट्स मिल रहे थे। अगर इन सब के प्राइस की बात करूँ तो नाइट सूट्स आपको फाइव हंड्रेड के प्राइस रेंज में मिल रहे थे। एंड ये जो टॉप था ना वो हंड्रेड टू हंड्रेड के प्राइस रेंज में था। और हाँ, ये ना as comparison to Sarojini a little bit expensive है यहाँ पर। मतलब मैं कुछ कुछ आ, वो कर रही थी तो मुझे थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव सा लगा था। आगे चलकर ना एक सूट सूट का ना एक शॉप दिखा था, शॉप नंबर मुझे अभी याद नहीं है बट यहाँ पर मेंशन कर दूँगी मैं, क्योंकि ये शॉप मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। एंड यहाँ पर ना सबकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। ये सूट शायद से मुझे कोट करा गया था फिफ्टीन हंड्रेड, जो कि अप्रोप्रिएट है उस सूट के लिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से उस पर काम करा गया था एंड उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ही अच्छी थी। देन आगे चलकर और मुझे मैंने शॉप्स एक्सप्लोर करा एंड वहाँ पर ना मुझे एक शॉप दिखी, यहाँ पर ना बहुत अच्छे से फुल स्लीव में टॉप मिल रहे थे। एंड ये ब्राउन वाला टॉप जो सिंपल टॉप था जिसके साथ आप जीन्स पेयरअप कर सकते हो। एंड ये रेड वाला टॉप, ये ना इस पर फ्रिल्स बने हुए थे साइड पे जो स्लीव था। एंड ये वाला ऑरेंज वाला टॉप जो कि काफ़ी ज़्यादा ऑरेंज ये कलर में ट्रेंड में है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा मिल रहा था यहाँ पर। एंड ये टू फिफ्टी के प्राइस में टॉप मिल रहे थे सारे। अगर मैं ड्रेसेस की बात करूँ तो वो भी बहुत अच्छे अच्छे ड्रेसेस मिल रहे थे यहाँ पर। ये कॉटन में ड्रेस था एंड ये फोर हंड्रेड का कुछ ड्रेस कोट करा गया था मेरे को। ऐसे ना बहुत सारे शॉप्स थे जहाँ पर ड्रेसेस मिल रहे थे। फ्लोरल वाला ड्रेस भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था एंड इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। ऐसी ही बहुत सारे ड्रेस जैसे पोल्का डॉट वाला ड्रेस था, ये सारे ड्रेस वाले शॉप मुझे एक ही मिला था जहाँ बहुत अच्छे ड्रेसेस मिल रहे थे। एंड उसके बाद से आगे चलकर एक शॉप दिखी जहाँ पर बहुत ज़्यादा प्लेन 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 टॉप्स मिल रहे थे टू हंड्रेड टू फिफ्टी के प्राइस रेंज में। जैसे आपको स्लीवलेस चाहिए या फिर फुल वाला चाहिए या फिर जो नॉर्मल टॉप होता है वैसे मिल रहे थे। एंड यहाँ पर ना बहुत अच्छे अच्छे प्रिंटेड टॉप्स भी मिल रहे थे एंड ग्राफिक टी शर्ट भी मिल रहे थे। जैसे नॉर्मल अगर प्लेन टी शर्ट चाहिए और उस पर बस थोड़ा सा कुछ बना हो ग्राफिक सा, तो वो वैसे भी टी शर्ट मिल रहे थे। एंड इन सबके शॉप नंबर मैं ऊपर मेंशन कर दूँगी।
देन ये जीन्स की अगर मैं बात करूँ तो अब अब जब सामने से एंटर करते हो ना जनपथ मार्केट में तो ये लाइन से ना आपके लेफ़्ट हैंड साइड में जीन्स के शॉप्स मिल जाएँगे। T seventeen T eighteen T nineteen ऐसे करके शॉप नंबर है। यहाँ पर ना इतने अच्छे से जीन्स मिल रहे थे ना कि पूछो ही मत, मुझे सारे जीन्स बहुत ज़्यादा पसंद आए थे एंड वहाँ पर साइज़ की भी दिक्कत नहीं थी। जैसे ट्वेंटी एक्सएल लेना है या लार्ज साइज़ लेना है, कोई दिक्कत नहीं थी। एंड मैंने यहाँ पर स्ट्रेट लेग जीन्स देखे थे, बहुत अच्छे अच्छे जीन्स मिल रहे थे। एंड इन सब के प्राइजेस थोड़े हाई कोट करे गए थे। हज़ार, बारह सौ, तेरह सौ ऐसे कुछ कोट करे गए थे। बट सबकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी एंड बार्गेन करने पे ना नाइन हंड्रेड पे मुझे दे दिया गया था यहाँ पर। ये पिंक वाला जीन्स मुझे अच्छा लगा था बट नीचे से कट था तो जिसकी वजह से मुझे थोड़ा सा वो नहीं पसंद आया था। बट ये लाइन्स आप देख सकते हो, यहाँ पर सारे जीन्स के शॉप हैं। अगर आपको नाइट वेयर चाहिए वो भी बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे थे। अगर पजामा सेट चाहिए वो भी फाइव हंड्रेड के प्राइस रेंज में बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे थे। ये आगे चल के ना वही जीन्स वाली शॉप के बगल में मुझे एक शॉप दिखी जहाँ पर श्रग मिल रहा था। आ, इसका कोट उन्होंने नाइन हंड्रेड करा था जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव लगा था। उसके बगल में मुझे फिर मैंने वहाँ पर कुछ देखा ही नहीं क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव बता रहे थे वहाँ पर। अगर आपको ऐसे ना प्रिंट वाले शर्ट वगैरह चाहिए वो भी बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे हैं पूरे जनपथ मार्केट में। एंड टी शर्ट वगैरह तो मैंने बताया ही है आपको कि वहाँ पर ना ऐसे मिल ही रहे हैं। बट अगर ना मैं आ, वैसे बात करूँ तो मुझे ना टी शर्ट वगैरह की क्वालिटी उतनी ज़्यादा कुछ खास लगी नहीं, ना ही उतनी ज़्यादा ट्रेंडी कुछ लगी मुझे। अगर मैं टॉप्स वगैरह बात करूँ तो टॉप ज़्यादा अच्छी लगी। देन मैं जब एग्ज़िट करने वाली थी ना उसी टाइम पे ना मुझे एक शॉप दिखी एंड वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे ऐसे ग्राफिक टी शर्ट मिल रहे थे। थ्री हंड्रेड के प्राइस रेंज में थे वहाँ पर। जूतीज़ वगैरह की मैं बात करूँ तो वहीं एग्ज़िट करती ना सामने मुझे एक शॉप दिखी थी जहाँ पर मुझे कुछ अलग सा यहाँ पर स्लीपर्स वगैरह दिखा था। वरना पूरे जनपद में ना वही मोजरी मिल रही थी जो कि आपको यूजुअली किसी भी मार्केट में मिल जाएँगे। एंड ये वाला चप्पल मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा था बट अनफॉर्चुनेटली मेरा साइज़ <laughs> नहीं था इसमें। एंड इसका कोट उन्होंने थ्री फिफ्टी कुछ करा था प्राइस में। एंड वहाँ पर ये लाइलेक वाला जो स्लीपर था, स्लीपर नहीं ये सैंडल था एंड ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल स्लीपर था ये। अगर आपको वैसे सूट चाहिए जो कि आपको ना छोटे मोटे फंक्शन वगैरह में पहनना है देन आपको ये शॉप नंबर चेक करना चाहिए क्योंकि ना इनके पास प्लेन कुर्ती तो थी लेकिन इनके पास वैसे सूट्स भी थे ना जैसे नायरा कट वाले एंड नॉर्मल यूजुअली अनारकली वाले सूट मिल रहे थे बट इसमें बहुत अच्छा वर्क करा गया था। एंड ये शॉप भी बहुत ज़्यादा अच्छा था। उसी के बगल में एक और शॉप थी जो कि ना पूरे शॉप में बस आपको short kurti मिल रही थी एंड वो कॉटन वाली ही short kurti बेच रहे थे। एंड इन सब के मैंने बहुत अलग अलग से ट्रेंड वाले थे, इनके पास भी short kurti एंड इन सब के कोट थ्री हंड्रेड या थ्री फिफ्टी प्राइस रेंज थे। अगर आपको बेल्ट्स वगैरह चाहिए जो कि जैसे आप ड्रेस के साथ पेयरअप कर सकते हो या फिर नॉर्मल जीन्स पर आपको पहनना है या फिर टॉप के साथ अगर आपको कुछ अलग सा कुछ डिज़ाइन करना है अपने टॉप के साथ या जीन्स के साथ, ड्रेस के साथ, यहाँ पर वो सभी बेल्ट्स बहुत अच्छे अच्छे मिल रहे थे। एंड प्राइजेस वही जैसे कि आप जो बेल्ट लोगे वो वेरी कर रहा था उसी बेल्ट के साथ।
कुछ बेल्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे थे, जैसे कि ये जो आजकल ना जैसे ड्रेस पे आप पहन सकते हो या फिर साड़ी के ऊपर आप बाँध के पहन सकते हो, वैसे भी बेल्ट मिल रहे थे। एंड इन सब के प्राइस थे टू फिफ्टी या थ्री हंड्रेड ऐसे कुछ बता रहे थे। देन अगर आपको कुशन कवर वगैरह चाहिए तो वो भी मिल रहे थे। ये जब मैं पीछे के रास्ते से निकल रही थी ना जनपद मार्केट में, तब मुझे वहाँ पर दिखे थे, जैसे बहुत सारे ऐसे स्टॉल्स लगे हुए थे जहाँ पर ऐसे कुशन कवर मिल रहे थे। एंड ये सब भी बहुत अच्छे अच्छे कुशन कवर मिल रहे थे। एंड डिपेंड कर रहा था कि आप कैसे कुशन कवर लेते हो। एंड सिक्स का सेट यहाँ पर फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड के प्राइस में बहुत अच्छे से मिल जा रहे थे। And that's it for.